Hey guys, welcome back to my channel. ये है Lecture 14 और इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं how to use mongoose package and how to install mongoose package. Previous video में गाइस हमने MongoDB पैकेज का यूज़ करके node js को कनेक्ट किया था MongoDB के साथ में। यहाँ पर हम mongoose का यूज़ करेंगे एंड node js को कनेक्ट करेंगे MongoDB के साथ में। ओके, और यहाँ पर हम एक्सप्रेस का भी यूज़ करने वाले हैं। ठीक है गाइस, जो हमने सेम ऑपरेशन किए थे MongoDB का यूज़ करके, जैसे कर्ड ऑपरेशन किया था एंड रेस्ट एपीआई हमने क्रिएट की थी, वो सब कुछ हम अब नेक्स्ट वीडियोस में mongoose का यूज़ करके करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन आता है कि जब MongoDB के थ्रू हमने सब कुछ कंप्लीट कर लिया तो हमें यहाँ पर mongoose की आवश्यकता क्यों पड़ी, mongoose का हम यहाँ पर यूज़ क्यों कर रहे हैं। देन गाइस मैं आपको बता दूँ कि mongoose MongoDB का अपडेटेड पैकेज वर्जन है, यानी कि जो MongoDB पैकेज था उसी पर इन्होंने थोड़ा सा कुछ वर्क करके इसको अपडेट किया, अपडेट करके उसको बना दिया इन्होंने mongoose। अब mongoose का जो mongoose की जो एडवांटेज है वो ये है कि यहाँ पर स्कीमा और मॉडल का यूज़ होता है। ओके, एंड स्कीमा और मॉडल का यूज़ करके डेटा पर वैलिडेशन अप्लाई किया जाता है। ठीक है, लेकिन MongoDB में स्कीमा और मॉडल का यूज़ नहीं होता था, इसलिए वहाँ पर जो भी फील्ड क्रिएट करते थे वो क्रिएट हो जाती थी। ओके, वहाँ पर किसी भी फील्ड पर वैलिडेशन अप्लाई नहीं होता था। लेकिन mongoose के अंदर आप स्कीमा एंड मॉडल का यूज़ करके वैलिडेशन अप्लाई कर सकते हो किसी भी फील्ड फील्ड पर। MongoDB में क्या करते थे हम, कोई भी एक्स्ट्रा फील्ड क्रिएट कर सकते थे, लेकिन mongoose में आप कोई भी एक्स्ट्रा फील्ड क्रिएट नहीं कर सकते हो। इसकी वजह है स्कीमा एंड मॉडल। इस वीडियो में गाइस हम mongoose का कनेक्शन करने वाले हैं with MongoDB by using of Node.js and Express। लेकिन नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको स्कीमा बताऊंगा एंड उससे नेक्स्ट वीडियो में मॉडलिंग। स्कीमा और मॉडलिंग मैं आपको यहाँ नहीं बताऊंगा क्योंकि थोड़ा वो टफ हो जाएगा और आप कंफ्यूज हो जाओगे। चलिए शुरू करते हैं एंड कनेक्ट करते हैं node js को एंड MongoDB को विद mongoose। तो सबसे पहले गाइस आपको क्या करना होगा, आपको क्रोम पर जाना है। क्रोम पर जाने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है mongoose npm। आप ऐसे डायरेक्ट टाइप कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी npm करके, आपने इस पर क्लिक कर देना, ठीक है। npm वाली वेबसाइट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको mongoose पैकेज मिल जाएगा जिसका वर्जन है 8.2.3 एंड यदि आप वीडियोज़ को कुछ टाइम बाद देख रहे हैं तो इसका जो वर्जन है वो चेंज हो चुका होगा। ओके, ये बढ़ चुका होगा। तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है Mongoose is a MongoDB object modeling tool design to work in an asynchronous environment. Mongoose support Node.js and Deno Alpha. यानी कि वो ये कि MongoDB पैकेज को अपडेट करके इन्होंने क्या बना दिया, इसका mongoose बना दिया, जिसमें किसी भी फील्ड पर स्कीमा का यूज़ करके एंड मॉडल का यूज़ करके वैलिडेशन को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, अब मैंने आपको बताया हुआ है कि किस तरीके से इस, इसको इंस्टॉल करते हैं किसी भी पैकेज को। तो यहाँ पर ये कमांड दी हुई है N P M I mongoose, आपने इसको कॉपी कर लेना है। लेकिन उससे पहले हम चेक करेंगे कि हमारे कुछ पैकेजेस वो इंस्टॉल हैं कि नहीं है। क्या क्या वी एस कोड पर आएंगे, कंट्रोल प्लस बैकटिक्स का यूज़ करेंगे, टर्मिनल यहाँ पर ओपन हो चुका है। ओके, तो सबसे पहला जो पैकेज है वो है N P M siphon we. हमें चेक करना है कि इंस्टॉल है कि नहीं। अगर इंस्टॉल नहीं है तो आप इंस्टॉल कर लेना। सबकी मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं, एन पी एम की भी एंड node js कैसे इंस्टॉल होता है उसकी भी, नोडमन कैसे इंस्टॉल होता है उसकी भी, एक्सप्रेस कैसे इंस्टॉल होता है उसकी भी, सबकी मैंने वीडियो बनाई हुई है, तो उनको आप देख लेना जाके अगर आपके ये सब पैकेज इंस्टॉल नहीं है। ठीक है, फर्स्ट है N P M siphon V, enter करेंगे, इंस्टॉल होगा तो ये वर्जन देगा, अगर इंस्टॉल नहीं होगा तो ये कुछ नहीं देगा, एरर दे देगा, बता देगा कि इंस्टॉल है ही नहीं। Okay, N P M siphon V हो गया। उसके बाद चेक करना आप node hyphen V, node install है कि नहीं है, इंस्टॉल है। उसके बाद चेक करना आप nodemon hyphen V, nodemon install है कि नहीं है, इंस्टॉल है। ओके, अब नेक्स्ट आता है गाइस क्या, एक्सप्रेस। एक्सप्रेस कैसे चेक करेंगे, N P M E X P R E double S hyphen V. ठीक है, हाँ, तो हमारे यहाँ पर जो चार पैकेजेस हैं वो सब के सब क्या है, इंस्टॉल हैं ऑलरेडी। अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया तो इंस्टॉल कर लेना। अब बात आती है mongoose को इंस्टॉल करने की। तो क्रोम पर जाएंगे, इस कमांड को यहाँ से कॉपी करेंगे, ओके, और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। तो जैसे ही मैं एंटर करूँगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी एक फ़ाइल है टेस्ट डॉट जे एस, और आफ्टर टू सेकेंड या थ्री सेकेंड बाद यहाँ पर हमारा जो mongoose पैकेज है वो इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, देखो यहाँ पर ये तीन फाइल आ चुकी है। पैकेज डॉट जे एस एन में डिपेंडेंसी शो हो रही होगी, mongoose वर्जन 8.2.3, ठीक है, पैकेज डॉट जे एस एन, तो यहाँ पर नेम mongoose है। एंड मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर एक सेपरेट फोल्डर क्रिएट करना, उसी में सब कोड करना आप, और फोल्डर का नाम आप डिफरेंट रखना, mongoose मत रखना, ठीक है। अगर आप mongoose रखोगे तो आपको एरर मिलेगा डिपेंडेंसी से रिलेटेड। तो इस केस में क्या करना होगा, आपने यहाँ पर इस नाम को चेंज कर देना, mongoose dot J S J S कर देना, या फिर अपने फोल्डर का नाम डिफरेंट रखना, बस और कुछ नहीं, फिर एरर नहीं मिलेगा। ओके, ठीक है, तो हमारा यहाँ पर कोई एरर नहीं है। अब करते हैं हम कनेक्शन node js का एंड MongoDB का विद mongoose. ओके, टर्मिनल को मैं थोड़ा डाउन कर देता हूँ, ठीक है, और इस फाइल को भी हम हटा देते हैं यहाँ से। एंड एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ मैं, जिसका नाम मैं रखूँगा Connection app dot JS. Okay, and इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये फाइल है और मैं इसको हटा देता हूँ ऐसे करके। ओके, तो सबसे पहले गाइज मुझे mongoose पैकेज को एक्सेस करना होगा, और वो किस तरह करते हैं हम, कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज़ करके मैं यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा जिसका नाम मैं रखूँगा mongoose, और mongoose को एक्सेस करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा रिक्वायर मेथड का। ठीक है, with in the double quotes और द सिंगल कोट्स मुझे यहाँ पर mongoose पैकेज का नाम देना होगा, और नाम क्या है, mongoose. ओके, ठीक है, तो यहाँ पर हमने mongoose को एक्सेस कर लिया है। ओके, देन गाइस मैं यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट करूँगा, या विदाउट फंक्शन क्रिएट करे भी आप कनेक्शन कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन एक थोड़ा अच्छे से कोड करते हैं। तो मैं एक सिंपल सा फंक्शन क्रिएट करूँगा। ओके, सिंपली एकदम बिगनर लेवल पे फंक्शन, और इसका नाम रख देते हैं हम क्या, कनेक्शन। ठीक है, अब यहाँ पर मुझे यूज़ करना पड़ेगा कनेक्ट मेथड का फॉर कनेक्शन। तो यहाँ पर एक कमेंट डाल देते हैं, use connect method for connect Node.js and MongoDB with mongoose. MongoDB से मतलब समझ रहे हो ना आप, यहाँ पर MongoDB से मतलब क्या है, MongoDB से मतलब है हमारा Mongo डेटाबेस। ठीक है, यानी कि MongoDB कंपास टूल से हम इसको कनेक्ट करेंगे डायरेक्ट। ओके, यहाँ पर कोड हमारा पैनल में रहे उसके लिए मैं यहाँ पर अल्ट प्लस जेड का यूज़ करूँगा। ठीक है, एंड गाइस मुझे यहाँ पर यूज़ करना है कनेक्ट मेथड का। तो देखिए कैसे, मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा mongoose वेरिएबल का, क्योंकि जो हमारा जो पैकेज है वो हमने यहाँ पर एक्सेस किया था। ठीक है, और इसकी कंप्लीट सारी जो भी प्रॉपर्टी है वो किस में आ चुकी है, mongoose वेरिएबल के अंदर आ चुकी है, यानी कि मुझे यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा mongoose वेरिएबल का। ठीक है, mongoose डॉट कनेक्ट, और इस कनेक्ट मेथड के अंदर मुझे यहाँ पर पास करना पड़ेगा URL MongoDB का। देखो यहाँ पर दिया हुआ है उसने open mongoose default connection to MongoDB see connection docs. कोई ज़रूरत नहीं हमें कनेक्शन डॉक्स देखने की। यहाँ पर इसने सजेस्ट किया है U R I, U R I का मतलब है यू आर एल हमें पास करना है यहाँ पर स्ट्रिंग फॉर्म में। ओके, ठीक है, और देखो ये एक चीज़ और बता रहा है, आपने नोटिस किया, ये एक प्रोमिस क्रिएट हो चुकी है यहाँ पे। ठीक है, अब प्रोमिस क्रिएट हुई तो मुझे यहाँ पर क्या यूज़ करना पड़ेगा, अवेट यूज़ करना पड़ेगा, वरना ये पेंडिंग में चली जाएगी और हमें कोई भी रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। और अवेट जो यूज़ होता है वो एसिंक फंक्शन के अंदर यूज़ होता है, तो इस फंक्शन को हमें बनाना पड़ेगा एसिंक। ठीक है, ओके, तो अब यहाँ पर हमें कौन सा यूआरएल देना है, तो उसके लिए गाइस मुझे यहाँ पर MongoDB compass tool को ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। तो MongoDB compass tool यहाँ पर ओपन हो चुका है। ये जो आपको यूआरएल दिख रहा है, आपने इसको क्या कर लेना है, कॉपी कर लेना है। कॉपी करके आपने इसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। इसकी एक स्ट्रिंग क्रिएट कर देनी है। अब मैं यहाँ पर कहता हूँ क्या नहीं, ऐसे देन का यूज़ करेंगे कि प्रॉमिस है, एरो फंक्शन क्रिएट करूँगा इस देन के अंदर। ओके, किस लिए कर रहा हूँ एरो फंक्शन क्रिएट? मैं यहाँ पर कहता हूँ कि अगर मेरा कनेक्शन बिल्ड हो जाता है तब, देन का मतलब वही तब, देखो लाइन को ऐसे पढ़ते हैं कि अगर मेरा कनेक्शन बिल्ड हो जाता है MongoDB के साथ में, अगर मेरा कनेक्शन हो जाता है mongoose का, देन देन मुझे क्या मिले यहाँ पर, देन मुझे यहाँ पर आउटपुट मिले connection is successful with MongoDB, ठीक है। अगर मेरा कनेक्शन सक्सेसफुल नहीं होता है MongoDB के साथ में, तो यहाँ पर एक एरर मिले, और एरर कौन कैच करता है, कैच मेथड एरर कैच करता है, ठीक है। तो कैच, एंड यहाँ पर भी एक कॉल बैक फंक्शन डाल दूंगा मैं। Okay, and call back function बनाएंगे हम in form of arrow function. आपको समझ ही आ रहा होगा कि यहाँ पर मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर मैं कंसोल डाल देता हूँ कि मुझे यहाँ पर क्या मिले, एक एरर मिले। इस एरो फंक्शन के अंदर मैं पास कर दूंगा एक पैरामीटर, ये क्या हो गया पास, ये नहीं होना था, एरर, ठीक है। और इस एरर पैरामीटर को हम कंसोल में पास कर देते हैं। अगर एरर होगा तो यहाँ पर हमें एरर मिल जाएगा। ओके, ठीक है, इसको थोड़ा सा मिनिमाइज़ करते हैं एंड ऊपर चलते हैं। ये पूरा हमारा कोड है, आप देख सकते हैं। और अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इस फंक्शन को कॉल कर लूँगा, ठीक है। देखो कितने कम कोड में हमारा यहाँ पर MongoDB के साथ कनेक्शन बिल्ड हो गया है। और जब हम MongoDB का यूज़ करके, यानी कि MongoDB पैकेज का यूज़ करके कनेक्शन को बिल्ड कर रहे थे, तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर हमने एक पूरा का पूरा सर्वर क्रिएट करना पड़ गया था। क्या करना पड़ गया था हमें, पूरा का पूरा एक सर्वर क्रिएट करना पड़ गया था। यहाँ पर हमने ना तो कोई सर्वर क्रिएट किया, ठीक है, बस हमने यहाँ पर mongoose पैकेज को एसेस किया। एसेस करने के बाद एक लाइन में हमने यहाँ पर इसको कनेक्ट कर दिया और इस इन लाइंस की भी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये हमने आउटपुट लेने के लिए कनेक्शन हमारा हुआ है कि नहीं हुआ है उसके लिए हमने ये दिया है देन एंड कैच। ओके, ठीक है, अब चेक करते हैं कि हमारा आउटपुट क्या आता है। और यहाँ पर हमें लोकल सर्वर को रन करने की भी ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर हम क्या करते थे MongoDB में, पोस्टमैन के थ्रू लोकल सर्वर को रन करते थे या फिर क्रोम पे जाके, तब हमें पता लगता था कि हमारा कनेक्शन बिल्ड हुआ है कि नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ पर आप देखो, मैं यहाँ पर कंट्रोल एस करूँगा, लेकिन उससे पहले मुझे कोड को रन करना पड़ेगा। ठीक है, तो नोडमन का यूज़ करेंगे। ओके, नोडमन एंड हमारी फाइल का नाम है connection A double P dot J S. जैसे ही एंटर करूँगा तो नोडमन यहाँ पर चालू हो चुका है। ओके, अभी कुछ टाइम लेगा ये, कम ऑन, कोड तो ठीक है एकदम हमारा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ देखो, कुछ टाइम लिया इसने इसको रन करने के लिए। और यहाँ पर क्या मिला है हमको, हाँ यहाँ पर हमें एक एरर मिला है, Mongo server select error connect acknowledge field, यानी कि हमें जो हमारा MongoDB URL था उससे रिलेटेड हमें एरर मिला है। ये है ना one colon two seven zero one seven, यानी कि यहाँ पर गड़बड़ है। हाँ, तो ये इसलिए एरर मिला है। आपको इस एरर को रिमूव करने के लिए क्या करना है, ये जो लोकल है होस्ट है इसकी आपको वैल्यू देनी है, क्योंकि गाइज जो हमारा नोड वर्जन था ना सिक्स सिक्सटीन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, उसमें तो ये काम कर जाता था लोकल होस्ट, लेकिन जब ये node js के जो वर्जन है जैसे सेवनटीन हो गया, हमारा कौन सा है, हमारा है एट्टीन, ठीक है, हमने शुरू में देखा था हमारा था एट्टीन, तो वहाँ पर ये लोकल होस्ट काम नहीं करेगा। यहाँ पर हमें लोकल होस्ट का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, यानी कि जो उसका आईपी एड्रेस होता है, वो मुझे यहाँ पर देना होगा। और वो क्या होता है, one two seven point zero point zero point one. Okay, ये लोकल होस्ट की वैल्यू होती है, यानी कि उसका आईपी एड्रेस। अब देखो सेव करेंगे तो अब ये एरर नहीं देगा और डायरेक्ट ये कनेक्ट कर देगा MongoDB के साथ में mongoose को। देखो यहाँ पर हमें आउटपुट मिल चुका है, क्या, connection is successful with MongoDB, आप देख सकते हो। ओके, ना तो हमें यहाँ पर किसी लोकल सर्वर को रन करने की आवश्यकता पड़ी और ना ही हमें यहाँ पर सर्वर को क्रिएट करने की आवश्यकता पड़ी। बहुत ही कम कोड में हमारा mongoose पैकेज MongoDB के साथ कनेक्ट हो गया है by using of Node.js and Express. Express भी यहाँ पर यूज़ की नहीं हमने, node js ही यूज़ की है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर जो है उनमें हम एक्सप्रेस भी यूज़ करेंगे, क्योंकि जब हम एक्सप्रेस यूज़ करते हैं तो यहाँ पर हमें एक्सप्रेस पैकेज को रिक्वायर करना पड़ता है, एसेस करना पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कोई एक्सप्रेस पैकेज रिक्वायर नहीं किया, इसलिए यहाँ पर हमने नोड यूज़ किया अभी।
आई थिंक गाइस आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम mongoose को इंस्टॉल कर सकते हैं एंड mongoose को कनेक्ट कर सकते हैं with Node.js and MongoDB। Okay, and किस तरीके से स्कीमा यूज़ होता है एंड मॉडल यूज़ होता है mongoose के अंदर, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियोज़ में बताऊंगा। यदि आपका कोई भी डाउट है या फिर आपको कोई भी कोड रन करने में या टॉपिक समझने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हैं। एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड कमेंट कर देना। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।